C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर 25 Sabaq-5 अरुणा आसिफ़ अली। दिल्ली के टाउन हॉल के सामने चांदनी चौक में एक जलसा हो रहा है। हजारों का मजमा है। जलसे में मर्द भी हैं और औरतें भी। एक साहिबा बीच में एक कुर्सी पर खड़ी तकरीर कर रही हैं। थोड़ी देर पहले उन्होंने कांग्रेस का झंडा लहराया था। तकरीर में कह रही थीं कि कांग्रेस ने हिंदुस्तान छोड़ो का नारा दिया है। अंग्रेजी हुकूमत ने सब बड़े लीडरों को गिरफ्तार कर लिया है। हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, यहाँ का हर बाशिंदा लीडर है। हम अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से जाने पर मजबूर कर देंगे। एक तरफ से शोर उठा, पुलिस आ गई। वो साहिबा कुर्सी से कूदकर भीड़ में गायब हो गईं। पुलिस उनकी तलाश में थी, लेकिन उन्हें गिरफ्तार न कर सकी। उनको गिरफ्तार करने या गिरफ्तार कराने वाले के लिए पाँच हजार रुपए का ऐलान था। ये साहिबा थीं अरुणा आसिफ़ अली, कांग्रेस की बड़ी लीडर, आज़ादी की तहरीक की बहादुर सिपाही, हिंदुस्तान छोड़ो तहरीक की हीरोइन। अरुणा के माँ-बाप बंगाली थे। वो हरियाणा में कालका के मकाम पर रहते थे। वहीं 1909 में अरुणा पैदा हुईं। बंगाली और ख़ास तौर पर बंगाली ब्राह्मण मजहबी और समाजी मामलात में बहुत सख्त थे। औरतों को कोई आज़ादी हासिल न थी। वो पर्दे में रहती थीं, पढ़ लिख न सकती थीं। राजा राम मोहन राय एक बड़े इस्लाह पसंद थे। उन्होंने बंगाल में एक जमात बनाई, ब्रह्मो समाज। ये रोशन ख्याल लोग थे। उनके यहाँ औरतों पर पाबंदियाँ ना थीं। वो पढ़ लिख सकती थीं, मुलाजमत भी कर सकती थीं। अरुणा के बाप भी ब्रह्मो समाजी थे। अरुणा उसी माहौल में पली बढ़ीं। उन्होंने तालीम हासिल की। सफ़ा नंबर 26। बीए पास किया, कांग्रेस में काम करने लगी। इलाहाबाद में उनकी मुलाकात कांग्रेस के एक बड़े लीडर आसिफ अली से हुई। उन दोनों ने शादी कर ली। नमक बहुत सस्ती और मामूली चीज़ थी। अंग्रेजी हुकूमत ने उस पर टैक्स लगा दिया, उसके बनाने पर पाबंदी लगा दी। गांधी जी ने डांडी मार्च के बाद समंदर के पानी से नमक बनाया। उन्हें और उनके साथियों को गिरफ्तार कर लिया गया। पूरे मुल्क में नमक बनाकर कानून तोड़ा गया, सत्याग्रह हुआ। ये 1931 की बात है। अरुणा भी गिरफ्तार हुईं, लेकिन हिंदुस्तान छोड़ो तहरीक में गिरफ्तार न हुईं।
बाहर रहकर काम किया। आज़ादी मिलने के बाद अरुणा जी तालीम और तदरीस की बेहतरी के काम में लग गईं। उन्हें दिल्ली का मेयर भी बनाया गया। मेयर के ओहदे की मुद्दत ख़त्म हुई तो फिर औरतों की भलाई के काम में लग गईं। उन्नीस सौ सत्तानवे में अट्ठासी साल की उम्र में उनका इंतकाल हो गया। हिंदुस्तान में बहुत अच्छे और बड़े समाजी काम करने वालों को एक एजाज़ दिया जाता है, जिसे भारत रत्न कहते हैं। अब तक जिन तीन औरतों को ये एजाज़ मिला है, उनके नाम हैं इंदिरा गांधी, मदर टेरेसा और अरुणा आसिफ़ अली। एक, लफ्ज़ और मानी।
बाशिंदा,
रहने वाला।
मजमा,
भीड़, हुजूम।
अजीम, एजाज़,
बड़ा। खिताब, इनाम। दो, गौर कीजिए।
तहरीक, किसी एक मकसद को हासिल करने के लिए मिलजुल कर की गई कोशिश।
ब्रह्मो समाज, बंगाल के रोशन ख्याल लोगों का एक इस्लाह पसंद समाज। सफ़ा नंबर सत्ताईस।
डांडी मार्च, नमक सत्याग्रह के लिए गांधी जी और उनके साथियों का डांडी मकाम पर समंदर तक जाना।
नमक सत्याग्रह, नमक कानून के खिलाफ पुरअमन एहतजाज। तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, अरुणा जी कुर्सी पर खड़ी होकर कहाँ तकरीर कर रही थीं?
बे, वो कुर्सी से कूदकर भीड़ में क्यों गायब हो गईं?
जीम, अरुणा जी को हिंदुस्तान छोड़ो तहरीक की हीरोइन क्यों कहा गया?
दाल, भारत रत्न किन खवातीन को दिया गया? चार, खाली जगहों को दिए हुए लफ्जों से भरिए।
इंदिरा गांधी
गायब, अच्छा पूरा पढ़ दो तुम।
इंदिरा गांधी, गायब, बाशिंदा, लीडरों, इस्लाह, मदर टेरेसा।
अलिफ, अंग्रेजी हुकूमत ने सब बड़े खाली जगह को गिरफ्तार कर लिया।
बे, यहाँ का हर खाली जगह लीडर है।
जीम, अरुणा आसिफ़ अली कुर्सी से कूदकर भीड़ में खाली जगह हो गईं।
दाल, राजा राम मोहन राय एक बड़े खाली जगह पसंद थे।
वाओ, अरुणा जी के अलावा खाली जगह और खाली जगह को भी भारत रत्न का एजाज़ मिला।
पाँच। यहाँ हर एक सवाल के चार जवाब दिए गए हैं। बताइए इनमें से कौन सा सही जवाब है?
अलिफ, पुलिस ने अरुणा जी की गिरफ्तारी पर कितना इनाम रखा?
पाँच हज़ार, पचास हज़ार, एक हज़ार या पाँच लाख। सफ़ा नंबर अट्ठाईस।
बे, अंग्रेज़ी हुकूमत ने किस चीज़ पर टैक्स लगाया?
पानी पर, हवा पर, नमक पर या ज़मीन पर।
जीम, ब्रह्मो समाज जमात किसने बनाई?
गांधी जी ने, राजा राम मोहन राय ने, इंदिरा गांधी ने या कांग्रेस ने। छः पढ़िए, समझिए और लिखिए।
अलिफ, दिल्ली में एक जलसा हो रहा है।
बे, अरुणा आसिफ अली तकरीर कर रही हैं।
जीम, हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है।
दाल, गांधी जी ने डांडी मार्च के बाद समंदर के पानी से नमक बनाया।
इन जुमलों में दिल्ली, अरुणा आसिफ अली, हिंदुस्तान, मुल्क, गांधी जी, समंदर और नमक इस्म यानी नाम है। दिल्ली एक ख़ास शहर का नाम है। हर शहर को दिल्ली नहीं कहते। हिंदुस्तान एक ख़ास मुल्क का नाम है। हर मुल्क को हिंदुस्तान नहीं कहते। समंदर कहने से कोई ख़ास समंदर मुराद नहीं होता। इसी तरह से जलसा और मुल्क कहने से कोई ख़ास जलसा या मुल्क मुराद नहीं है।
जिस इस्म से कोई आम जगह या शख्स का नाम ज़ाहिर हो, इसमें आम कहते हैं। इन लफ्ज़ों को सुनकर बताइए कि इनमें से कौन सा लफ्ज़ शख्स का नाम है, जगह का नाम है या चीज़ का नाम है।
दिल्ली, मर्द, टाउन हॉल, कुर्सी, औरत, चांदनी चौक, झंडा,
सफ़ा नंबर उनतीस।
हिंदुस्तान, लीडर, कालका, पुलिस, अरुणा, बंगाल, नमक, गांधी जी, इंदिरा गांधी, हरियाणा, रुपए, पानी, भारत रत्न, टैक्स।
सात। दिए हुए लफ्ज़ों को मिसाल के मुताबिक अलग अलग करके लिखिए।
मिसाल, मजमा, मीम, जीम, मीम, ऐन।
तकरीर,
हुकूमत,
तरीक़ा,
एजाज़, मुआमलात।
तहरीक। आठ। सही लफ्ज़ चुनकर मुहावरा पूरा कीजिए।
अलिफ, आपे से खाली जगह होना।
अंदर, या बाहर या ऊपर।
बे, थक कर खाली जगह हो जाना।
चूर या मूर या हूर। सफ़ा नंबर तीस।
जीम, बाग बाग खाली जगह।
होना या रोना या घूमना।
दाल, आँखें खाली जगह होना।
सात या चार या आठ।
हे, खाली जगह चुराना।
नाक या कान या आँख।
वाओ, दांत खाली जगह करना।
नमकीन या खट्टे या मीठे।
जे, खाली जगह पर पत्थर रखना।
हाथ या पैर या छाती। दी हुई तस्वीरों को पहचानिए और बॉक्स में उनके नाम लिखिए। सफ़ा नंबर इकतीस। इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq-5 अरुणा आसिफ़ अली। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.